Hello friends, welcome to my channel English with Chhagan Arora. Friends, आज मैं आप लोगों के लिए R.K. Narayan Ch के The Vendor of Sweets के चैप्टर 12 की डिटेल समरी लेकर आया हूं। स्टार्ट करते हैं, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर है। जगन सारा दिन माली के द्वारा कई बातों पर सोचता रहा। उसने इन बातों को कजन को भी नहीं बताया। उसने गीता से भी कुछ उपदेश पढ़ने की कोशिश की, पर उसका भी कोई फायदा नहीं था। सारा दिन वो उस स्टैचू के चबूतरे पर बैठा रहा, यहाँ तक कि शाम हो गई। जब सब लोग घर चले गए तब भी वो वहीं बैठा रहा। वहाँ से बैठा बैठा वो अपने घर को देखता रहा, जो पूरी तरह अंधेरे में घिरा हुआ और शांत था। उसने उस टाइम के बारे में सोचा जब उस घर में फुल रोशनी थी, सारे घर में खुशियां थी, तब उनका घर हर सबसे ज़्यादा चमकने वाला घर था। और ये माली के जन्म से काफ़ी समय बाद तक रहा, यहाँ तक कि उसकी शादी के बाद तक ये घर चमकता ही था। जगन को वापस अपनी यादों में चला गया और उसे उस टाइम की याद आई जब वो जवान हुआ था, था। उसको वो अब उसे अपनी शादी का टाइम याद आने लगा। वो कूपम गांव में गया था। ये क्वेश्चन आरपीएससी में पूछा हुआ है कि कौन से गांव में वो गया था शादी, या माली का ससुराल कहाँ था। कूपम गांव में था। कूपम गांव में जाकर उसने अपनी होने वाली दुल्हन को देखने के लिए गया था। उसका बड़ा भाई उसके साथ में गया था। वो ट्रेन से मईल गांव में गए थे, जो कि जो कि ट्रिची से दो, दो स्टेशन आगे था। फिर वहां पर वो एक बुलक कार्ट में, एक बैलगाड़ी में वो आगे गए। होने वाली दुल्हन के जो भाई थे वो उन्हें रिसीव करने आए थे और वो भी गाड़ी में साथ ही थे। जगन बड़ा खुश था। उसके भाई ने कहा था कि कुछ भी हो जाए लड़की को घूर कर मत देखना। और उसके जो रिलेटिव साथ में गए थे, जो दुल्हन के रिलेटिव थे, उन्होंने उसको अच्छी तरह से अलग-अलग एंगल से नाप तोल कर देखा, मीन्स चेक किया कि लड़का लंबा है, चौड़ा है, कैसा है। जब उससे पूछा गया कि तुम कॉलेज में तुम्हारा क्या सब्जेक्ट था पढ़ाई का, तो जगन ने बोला था कि हिस्ट्री है। जब दोनों अकेले हो गए तो भाई ने बोला था कि तुम्हें मैथमेटिक्स कहना चाहिए था, इन्हें एक गणित वाला जो सन इन लॉ दामाद है वो ज़्यादा पसंद है। अब जब वो बातें कर रहे थे सब रिलेटिव, तो जान करके जगन हॉल की तरफ अब देख रहा था ताकि शायद उसे अपनी होने वाले दुल्हन की एक झलक दिख जाए। उसने उसकी फोटोग्राफ को तो देखा था, लेकिन फोटोग्राफ से उसे एग्जैक्ट आइडिया नहीं लग रहा था।
वो वेट कर रहा था कि कब उसे घर के अंदर बुलाया जाए और दुल्हन दिखाई जाए। उनके लिए एक चांदी की ट्रे में दो क-, दो लोटे कॉफी और कुछ स्नैक्स आए थे। हालांकि जगन अपनी भुक्खड़पन के लिए बड़ा मशहूर था और वो खूब खाना खाता था, जिससे उसके पेरेंट्स बड़े खुश होते थे। लेकिन यहाँ पर उसने थोड़े से स्नैक खाए। उसकी होने वाली सास ने उनको घर के अंदर बुलाया। हालांकि और जगन, हालांकि अंदर से तो जगन मरे जा रहा था कि कब मुझे अंदर बुलाएं और मैं फटाफट जाऊं, लेकिन जगन सबसे लास्ट में गया और क्योंकि उससे पहले वो चार दुल्हन देख चुका था। अब वो सब लोग गांव के जो घर है उसके सेंट्रल हॉल में गए। अंदर अगरबत्तियां जलाई गई थी क्योंकि पिछवाड़े में, में जो था वो एक काउ शेड था, गाय गाय भैंसे बांधी जाती थी, उसकी बदबू आती थी, उसको दबाने के लिए अगरबत्तियां जलाई गई। जगन की होने वाली जो दुल्हन थी वो हारमोनियम पर कुछ गाना गाकर अपनी सिंगिंग आर्ट को दिखा रही थी। फाइनली वो अपने वो बड़ी शर्माती हुई हॉल में आई। उसकी आंखें नीचे थी और सर झुका हुआ था। ना तो छोटी थी, ना लंबी थी, ना मोटी थी, ना पतली थी। जगन ने उसके, उसको बस ऐसे अनिच्छा से देखा। उसने भी जगन पर एक, एक झलक डाली और दोनों की आंखें मिली। जगन का दिल जोर जोर से धड़कने लगा। लोग उठे और उस जगह को छोड़कर आ गए और इस तरह ये मिलना कंप्लीट हो गया। आने वाली यात्रा में जगन बस शांत ही रहा। ट्रेन दो घंटे लेट थी। तब उसके भाई ने बोला, उन्होंने हमें इतना जल्दी क्यों यहाँ पे फेंक दिया? जगन बोला कि उनके अपने शायद कारण होंगे। तब उसके भाई ने डांटा कि भाई अभी तू अभी से ही उनका, अ, उनकी तरफ से बोलने वाला बंदा बन गया है। उसने जगन को बोला कि किसी को ये मत बताना कि मुझे दुल्हन पसंद है। जगन, जब जगन लड़की के घर से निकला तो वो बिल्कुल, अ, स्नेल की चाल से, केंचुए की चाल से चल रहा था, घोंगे की चाल से चल रहा था, ताकि शायद उसे, उसे कहीं खिड़की में से, दरवाजे में से होने वाली दुल्हन की झलक मिल जाए। आते समय भी वो सारा टाइम उसी के बारे में सोचता रहा, कहता कि ओहो जाते समय मैं उसको गुड बाय कर कर नहीं आया। वो, वो उन विचारों में खोया था जो बड़े प्यारे विचार थे। वो मालगुड़ी स्टेशन पर सुबह पहुंचे, पूरी रात यात्रा कर कर। जब दोनों भाई घर पर आए तो उनकी माँ दरवाजे पर पानी डाल रही थी और उस वहां पर रंगोली बना रही थी। उसकी माँ ने उसको देखकर मुस्कुराया, कोई प्रश्न नहीं पूछा। उसका जो उनके फादर थे वो पीछे कुएं में से पानी निकाल रहे थे। उन्होंने जगन को देखा और वो अपने काम को करने लग गए। जगन की बहन आकर और उस शरारती तरीके से उस पर हंसी। जगन ने सोचा कि कोई भी मेरे से ये नहीं पूछना चाहता कि मेरे लड़की के बारे में क्या विचार है, पर किसी तरह ये खबर बाहर आ गई और उसकी बहन ने आकर बोला कि कोई जल्दी शादी होने, कोई जल्दी ही निपटने वाला है। घर में पूरा जोश था। जगन की भाभी को उसके मायके से बुलाया गया ताकि वो आकर शादी में हेल्प कर सके। धीरे धीरे सारी तैयारियां बढ़ने लगी। जगन के पापा ने पोस्ट कार्ड लिखे और उन सबको मेल किया गया। वो बहुत सारे रिस्पेक्टेड जो बुजुर्ग उनके परिवार के रिश्तेदार थे उनसे मिले जिनकी जिनकी रजामंदी जरूरी थी। जब उनको उनकी अप्रूवल मिल गई तो जगन के फादर ने अपनी वाइफ से काफ़ी सारा कंसल्टेशन किया। जगन इस सब के अंदर पर्सनल इंटरेस्ट नहीं दिखाता था, आ, पर वो ये शो भी नहीं करता था उसके मन के अंदर क्या चल रहा है। जगन की जो जगन को सारी खबर उसकी छोटी बहन देती थी। जब वो बड़े लोग बात कर रहे होते थे तो वहां खड़ी हो जाती थी और वो आकर खबर देती थी कि दादाजी ने सलाह दे दी है या पापा उनसे पांच हजार रुपये की डोवरी दहेज की मांग कर रहे हैं। पांच हजार रुपये दहेज की मांग करके जगन को बड़ी चिंता हुई कि ये वो मेरे ससुराल वाले कैसे ये पैसा देंगे। उसकी शादी सितंबर में होनी थी, अभी तीन महीने पड़े थे। उसे बड़ा डर लगा कि तीन महीने बाद मैं <coughs> तीन महीने बाद मैं एक मैरिड व्यक्ति बन जाऊंगा। वो जब तक एक लड़की एक लड़की का ख्वाब देखना तो सही है, पर एक हस्बैंड बनना एक बड़ी टेरिफाइंग रियलिटी है। पापा ने अप्रूवल का लेटर कूपम गांव में लिखा। एक शाम दुल्हन के परिवार वाले बड़े बड़े ब्रास ट्रे लेकर आए जिनमें फ्रूट थे, नए नए कपड़े थे, केसर थी, बाकी चीजें थी। बहुत सारे प्रीस्ट और रिलेटिव को बुलाया गया। जगन को एक नई धोती देकर सेंटर में बैठा दिया गया। मुख्य पुजारी ने एक शीट, पेपर की शीट खोली और उसने वेडिंग नोटिस जगन्नाथ पढ़ा कि जगन्नाथ, जगन का पूरा नाम जगन्नाथ है, जगन्नाथ फलाने का बेटा, उसकी शादी फलाने की बेटी अंबिका से हो रही है। ब्राइड के पापा ने ये डॉक्यूमेंट जगन के पापा को दिया और एक लिफाफे में आधी डोवरी यानी ढाई हजार रुपये एडवांस दिए। फिर एक बड़ा सारा एक बड़ी सारी पार्टी दी गई, घर को अच्छे से चमकाया गया और गेट पर और पाइप और ड्रम बजाए गए ताकि सबको पता चले कि एक शादी सेटल हो गई है। आधी रात को सब दुल्हन के घर वाले ट्रेन से चले गए। जैसे ही सितंबर का महीना आया तो घर के अंदर एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी एक्टिविटीज हो रही थी। जगन को तो समय ही भूल गया था। उसकी एंड टर्म एग्जामिनेशन पूरे हो गए थे। उसकी माँ और बाकी भाइयों, बाकी रिलेटिव ने साड़ियां खरीदी। उसके भाई ने इनविटेशन कार्ड की प्रिंटिंग का चार्ज ले लिया, भी सारे कार्ड वो प्रिंट करवाएगा। जगन ने काफी समय टेलर के शॉप पर लिया, अपने लिए शर्टें सिलवाई, सूट सिलवाए। बुलाने वालों की एक लंबी सूची बुलाई गई, तीन हजार लोगों को बुलाया गया। इसका मतलब कूपम गांव में एक बहुत बड़ी भीड़ इकट्ठी होगी। जगन ने सभी गेस्ट का स्वागत किया और उनके आगे झुक झुक कर प्रणाम किया।
जगन को पवित्र अग्नि के आगे बैठा दिया गया और पुजारी जी ने पवित्र मंत्र बोले। बस उस समय इन सारी चीजों में वो बड़ा बोर फील कर रहा था, लेकिन उसको बस एक ही सुख था कि वो उसने अपनी वाइफ का हाथ पकड़ रखा था। उसकी वाइफ का की आवाज वैसी भी नहीं थी जैसी सिंगिंग में लग रही थी, उसकी स्माइल बड़ी प्यारी थी। उसे एक पल अपनी वाइफ से बात करने का मौका मिला। जैसे कोई मौका मिलता कोई डिस्टर्ब कर देता, शोर, ड्रम का म्यूजिक, उन पाइप का म्यूजिक, जोक, ये सब कुछ। वो पार्टी तीन दिन तक चलती रही और उसके बाद फोटोग्राफर ने ने सेंटर में बैठाकर सबकी एक बड़ी सारी फोटो खींची। सारे सेलिब्रेशन शांति से निपट गए। जगन को मिडिल ब्लॉक में एक रूम दे दिया गया। जब वो और उसकी वाइफ अकेले होते तो जगन सारा दिन लव मेकिंग करता। उसे अब अपनी एजुकेशन बड़ी बोर लगती थी, उस क्लासें छोड़ने लग गया और वो घर जल्दी आ जाता, चुपचाप घर में आकर अपने कमरे में बैठ जाता और हर एग्जाम में फेल हो जाता। उसके फादर ने बोला कि अंबिका को छह महीने के लिए घर भेज दो अगर जगन को पास होना है। सारा दिन वो कमरे में बैठा रहता और अपनी वाइफ के आने का वेट करता। उसकी वाइफ को, क्योंकि ये एक जॉइंट फैमिली थी, वहां पर काम करवाना पड़ता था। वो उसे बताती थी कि मेरे को एक, मैं एक बहू हूँ, मुझे बहुत काम करने पड़ते हैं, पर जगन कुछ नहीं सुनता था। जब वो घर आता और वो अपनी वाइफ का वेट करता और वो बिजी होती थी, तो उसके बाद में मैं वो उससे झगड़ता या ऐसे ऐसे दिखावा करता कि मैं पढ़ाई कर रहा हूँ। उसकी वाइफ हमेशा उसको पसंद खुश कर देती थी और उसकी सारी डिमांड्स पूरी करती थी। उसके फादर उसे डांटते जब वो पढ़ाई नहीं करता था। उसकी माँ उसे कहती कि बेटा तब तक बेटा है जब तक बहू नहीं आती है। उसकी बहन उसे कहती कि ये एक अजनबी कौन है। उसकी वाइफ ने बोला कि मेरे लिए ज़्यादा शर्मिंदगी पैदा मत करो। उसके बड़े भाई ने उसे सलाह दी कि कुछ टाइम तुम सारे रिश्तेदारों के साथ निकाला करो। हालांकि वो किसी की परवाह नहीं करता था। जगन और अंबिका की शादी को दस साल हो गए थे। वो बार बार बारहवीं में फेल हो गया और अब बीए में भी फेल हो गया था और उसके फादर के को भी, उसके फादर बनने के भी कोई चांस नहीं थे। उसका भाई प्रॉपर्टी के बंटवारे के बाद अलग हो गया था और उसकी बहन की शादी हो गई थी। अब सारा घर शांत था। जगन की माँ यानी अंबिका की सास जो है वो उसे डांटा करती कि तेरे एक बच्चा नहीं हुआ है जिसके कारण हमें सोने की पेटी नहीं मिली है। ऐसा वहाँ रिवाज था कि जब भी कोई किसी की दा, कोई दादी बनती थी तो उसे सोने की पेटी मिलती थी। अंबिका ने जगन को उसकी माँ की डांट के बारे में बोला और कहा कि अगर मेरे बच्चा होता तो मुझे ये सुनना नहीं पड़ता। उन्होंने एक दूसरे को बताया कि हम लोग इनफर्टाइल नहीं है, हम बांझ नहीं हैं।
अब जगन धीरे धीरे बेड पर आना कम कर गया। वो अधिकतर क्या करता, अपना एक चटाई उठाता, पिल्लो लेता और बरामदे में जाकर सोने लग जाता। जब उसकी वाइफ उसके पिता के घर से आई तो वो उसने उसको एक हफ्ते तक इंतजार करवाया। वो उसने एक किताब में पढ़ा था कि नेचर के ने किसी को भी सेक्स करने के बारे में नहीं कहा है। सेक्स का मतलब तो यह है कि हमारे हम, हमारी जो स्पीशीज है उसका बढ़ावा है। और उसने सेमिनल वेस्ट और बाकी सब चीज़ों के बारे में भी उसने पढ़ा था, उसने ब्रह्मचर्य, सेलिबेसी, कंजर्वेशन वगैरह के बारे में पढ़ा था, इसलिए उसको लगा कि बच्चा पैदा करना कोई वेस्ट चीज़ है। अंबिका के अंदर इसके लिए क्रेव थी। इसने जब उसने देखती कि वो वो अपने चटाई लपेट रहा है तो वो उसे बोलती कि तुम वहां पर यहाँ बरामदे में जाकर क्यों सोते हो, वहां जाकर उस लवली स्टेचू के आगे सोओ, वहां पर ज्यादा ठंडी हवा आएगी। उसके बाद वो रात को वहां कमरे में सोता था। एक दिन जगन के पापा उसे ने कहा कि मैं तुम दोनों को संतान कृष्णा मंदिर लेकर जाऊंगा, जो कि किसी औरत में बांझपन को दूर करने का एकमात्र उपाय था। जगन को शर्म आ गई। वो अपने पापा को कहना चाहता था कि नहीं मेरी वाइफ बांझ नहीं है, पर वो इस बात को अपने मम्मी पापा से डिस्कस नहीं कर पाता था। उसने ये सोच लिया था कि अब मैं अपनी बीए पूरी करूंगा ताकि मैं ये दिखा सकूं कि मेरी जो हस्बैंडहुड है और मेरी स्कॉलरशिप दोनों कंपेटिबल हैं। पापा के कहने पर जगन, अंबिका, जगन के पेरेंट्स सब बद्री हिल पर गए ताकि वो उस भविष्यवाणी को पूरा कर सके जो वहाँ बेचने वाले एक कोकोनट सेलर ने की थी। वहाँ पर किसी नारियल बेचने वाले ने कहा था भी जो यहाँ आता है उसके बच्चा होता है। फिर जब बच्चा पैदा हुआ फिर वो वहाँ गए, अंबिका वापस अपने घर गई, अंबिका अपने मायके गई। जब वो वहाँ से वापस आई उसके बाद तीन महीने बाद वो वापस आई थी, अपने साथ में वो तीन महीने का बच्चा लाई। अंबिका के माँ बाप ने काफ़ी सारे गिफ्ट भेजे थे, जैसा समाज का नियम है काफ़ी सारे गिफ्ट आए थे। एक बड़ी सारी पार्टी रखी गई जिसमें सौ गेस्ट बुलाए गए। दोनों जो ग्रैंडफादर थे, दादा नाना, बड़े खुश थे। जगन के ससुर ने कहा कि बच्चे के नाम पर एक हज़ार रुपये जमा करवाते हैं, हर हर साल उसमें सौ सौ रुपये बढ़ाएंगे। जगन के चेहरे पर एक जीत की चमक थी। जगन और अंबिका हर गेस्ट से मिले, उनके पैरों को छुआ और उनसे आशीर्वाद लिया। अंबिका अब अपने आप को बड़ा प्राउडली फील कर रही थी कि देखो उसका फैमिली में प्रॉपर स्टेटस मिल गया। सो आई होप फ्रेंड्स ये इंपॉर्टेंट चैप्टर आपको एग्जाम में हेल्पफुल होगा। आपने कीमती समय दिया, इसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।